Hello drama fans, welcome back to the new episode of general and I. Let's start. So previous episode में हमने देखा था कि शू बेजी इंसेन नहीं जला पाया था और उसकी श्रद्धांजलि कबूल नहीं हुई थी, इसलिए पूरी सभा समाप्त होने के बाद वो महारानी और उनके प्रिंस के सामने बैठकर उनको अपनी श्रद्धांजलि देने की कोशिश करता है कि तभी वहाँ किंग साइमा आता है और शू बेजी को देखकर कहता है कि तुम यहाँ क्या कर रहे हो, तुम जानते हो ये सब तुम्हारी वजह से हुआ है। तुम्हें क्या लगता है इस तरह मेरे बच्चों को मारकर तुम मेरी गद्दी को हासिल कर सकते हो? तो शू बेजी किंग साइमा से कहता है कि अगर आपको ऐसा लगता है तो मैं कसम खाता हूँ कि मैं कभी भी इस गद्दी पर नहीं बैठूंगा, मैं हमेशा आपकी सेवा में हाजिर रहूँगा। इतना सुनकर किंग साइमा चला जाता है। तभी वहाँ हेजिया आ जाता है और शू बेजी को भड़काने के इरादे से कहता है कि इस तरह महारानी के आगे झुकने का तुम्हें अब कोई हक नहीं है, क्योंकि तुम्हारी वजह से ही ये सब हुआ है। एक औरत के चक्कर में पड़कर तुमने सब कुछ बर्बाद कर दिया। शू बेजी को हेजिया की कही हुई बातें बहुत चुभ जाती हैं और वो हेजिया पर अटैक करने के लिए तैयार हो जाता है, लेकिन सामने से हेजिया भी उस पर अटैक कर देता है। उसी वक्त एक डरावना सपना बाई पिंग को भी आता है और उसे एहसास हो जाता है कि शू बेजी के साथ कुछ तो गलत हो रहा है। लड़ते लड़ते हेजिया शू बेजी से हार जाता है और शू बेजी हेजिया की गर्दन पर तलवार रख देता है, लेकिन क्योंकि वो किंग साइमा से वादा कर चुका था कि अब वो कुछ भी गलत नहीं करेगा, इसलिए वो बिना हेजिया को मारे तलवार नीचे फेंक देता है और हेजिया शू बेजी को मारने लगता है। दूसरी ओर बाइलैन का चांसलर किंग साइमा के पास जाता है और उनसे कहता है कि लियांग स्टेट से बाइलैन को खतरा है और हम आपकी मदद चाहते हैं। इसके साथ ही वो शू बेजी को सबके सामने इररिस्पॉन्सिबल और गलत प्रूव कर देता है और कहता है कि इनसे पूछिए ये हेजिया से मिलने कल क्यों गए थे। ये सब सुनते ही किंग साइमा के सर में पेन होने लगता है और वो इमीडिएटली अपने एक नौकर से कहता है कि जल्दी से मेरे लिए गोल्डन पिल लाई जाए। तो शू बेजी किंग साइमा से कहता है कि आपको इन गोलियों की आदत हो रही है और शायद ये इसी का साइड इफ़ेक्ट है, आपको इन्हें लेना बंद कर देना चाहिए। लेकिन किंग साइमा उसकी कोई बात नहीं सुनता और किंग साइमा जो कि पहले से ही शू बेजी से चिढ़ा हुआ बैठा था, वो चांसलर के भड़काने पर शू बेजी को आर्मीज़ का जो हेड बना रखा था उससे हटा देता है और उसकी जगह चांसलर को वो पोजीशन दे देता है। इसी के साथ मिलिट्री हेड की सील जो कभी शू बेजी के पास रहा करती थी, अब वो चांसलर के पास आ जाती है। इसी बात का फ़ायदा उठाकर वो शू बेजी को ऑर्डर देता है कि वो दस हज़ार सैनिकों के साथ जाए और लियांग स्टेट पर अटैक करे। हालांकि शू बेजी उसे समझाने की कोशिश करता है कि उनके पास एक लाख सैनिक हैं और उनके सामने हमारे दस हज़ार सैनिक कुछ नहीं कर पाएंगे, लेकिन वो शू बेजी की कोई बात नहीं सुनता और उसे कहता है कि मेरा ऑर्डर तुम्हें फॉलो करना ही पड़ेगा। अटैक के लिए निकलने से पहले शू बेजी एक आदमी को बाइपिंग की डॉक्टर जूई के लिए एक मैसेज देता है और उसे उस तक पहुंचाने के लिए कहता है। इसके बाद शू बेजी अपनी आर्मी को लियांग स्टेट पर अटैक करने के लिए रेडी करता है। उधर डॉक्टर जोई बाइपिंग से पूछती है कि तुम शूबेजी से इतना प्यार क्यों करती हो, अगर तुम्हें दूसरा मौका मिले क्या तुम तब भी शूबेजी को ही चुनोगी?
तो बाइपिंग जवाब देती है, दूसरे मौके के बारे में मैंने कभी सोचा ही नहीं, मेरे लिए सिर्फ एक ही काफ़ी है और वो है शुबेई जी। तभी बाइपिंग के हाथ से जिथर के जो वायर्स होते हैं वो टूट जाते हैं और उसे ये अपशकुन लगता है। उधर बेचारा शू बाई जी अपनी थोड़ी सी सेना के साथ लियांग स्टेट की बड़ी आर्मी का सामना करता है और शू बाई जी के सैनिक मारे जाने लगते हैं, इसलिए वो उन्हें पीछे हटने के लिए कहता है। इसके बाद रात को वो एक सैनिक के थ्रू किंग साइमा के पास एक मैसेज भिजवाता है कि उन्हें इसी वक्त और सैनिकों की ज़रूरत है, वरना वो सब मारे जाएंगे। लेकिन किंग साइमा जो पूरी तरह से शराब और लड़कियों में डूबा हुआ था, वो उस सैनिक की बात नहीं सुनता और बिना बात सुने उसे भगा दिया जाता है। दूसरी ओर चांसलर कॉन्क्यूबाइन येन के पास जाता है और उससे कहता है कि अब तुम चिंता मत करो, क्योंकि शू वेजी इस युद्ध से कभी वापस नहीं आएगा, वो मारा जाएगा और इसके बाद किंग साइमा को भी अपने रास्ते से हटाना हमारे लिए आसान होगा, फिर हम दोनों होंगे जो इस जगह पर राज करेंगे। दूसरी ओर बाइलैंड स्टेट का चांसलर गोए प्रिंसेस के पास जाता है और उसे बताता है कि लियांग आर्मी हमारे बाइलैंड के बाहर खड़ी हुई है और उनसे सामना करने के लिए किंग साइमा ने जो आर्मी भेजी है शुबे जी के साथ, वो बहुत कम लोग हैं, मुझे नहीं लगता कि वो लियांग स्टेट की आर्मी को रोक पाएंगे, हमें जल्दी ही अपनी आर्मी को वहाँ भेजना होगा। तो प्रिंसेस कहती है कि क्यों ना हम general गुइयान को भेज दें आर्मी को लेकर, गुइयान चांसलर का बेटा है। अपने बेटे गुइयान को युद्ध में भेजे जाने की बात से प्राइम मिनिस्टर थोड़ा घबरा जाता है और वो प्रिंसेस से कहता है कि गुइयान तो अभी नासमझ है, लेकिन प्रिंस हेजिया के बारे में मैंने सुना है कि उन्हें युद्धों का बहुत एक्सपीरियंस है, क्यों ना हम उन्हें भेज दें। तो प्रिंसेस भी इसी मौके का फ़ायदा उठाती है और प्राइम मिनिस्टर से कहती है कि तुमने अच्छा आइडिया दिया है, तुम अपनी मिलिट्री सील प्रिंस हेजिया को दे दो और मैं इस युद्ध के लिए उन्हें भेज दूंगी। मिलिट्री सील हेजिया को देने की बात से ही प्राइम मिनिस्टर का चेहरा उतर जाता है, लेकिन अब उसके पास कोई ऑप्शन नहीं था। इसके साथ ही प्रिंसेस प्राइम मिनिस्टर को ऑर्डर देती है कि आज के बाद सारे ऑफिशियल मैटर्स कोर्ट में सुलझाए जाएंगे, मुझसे पर्सनली मिलने के लिए आप कभी नहीं आएंगे यहाँ। दूसरी ओर चांसलर गांव पर अटैक करवा देता है क्योंकि वो जानता था कि अब शू बेजी यहाँ नहीं है जो इन लोगों को बचा सके। शू बेजी ने डॉक्टर जुई के लिए जो मैसेज भेजा था उस मैसेज में वही गोल्डन पिल थी जो किंग साइमा ले रहे थे। वो चाहता था कि डॉक्टर इस गोल्डन पिल का पता लगाएं कि इसके अंदर क्या है, और जब वो उसे चेक करती है तो वो कहती है कि वैसे तो ये नरिशमेंट पिल है, लेकिन इसमें कोई एक चीज़ ऐसी है जो अभी पहचान में नहीं आ रही है और मुझे पता लगाने के लिए कुछ समय लगेगा। चांसलर के कहने पर पूरे गांव में आग लगा दी जाती है और मोरैन और उसके लोगों का खाना पीना भी बंद कर दिया जाता है, क्योंकि चांसलर चाहता था कि मोरैन अपने आदमियों के साथ बहुत ही जल्द सबके सामने आ जाए, इसलिए उसने ये सब किया था। बाइपिंग को जब इस बात का पता चलता है तो वो मोरैन से कहती है जल्दी ही सैनिकों को गांव में भेजा जाए और गांव वालों को वहां से निकाला जाए। मोरैन बाइपिंग को बाहर निकलने के लिए मना करता है, लेकिन बाइपिंग कहती है कि मुझे लगता है शुबे जी के साथ भी कुछ तो गलत हो रहा है, क्योंकि अगर वो ठीक होता तो इन लोगों की इस तरह हम पर अटैक करने की हिम्मत नहीं होती।
तभी मोरैन एक अटैकर को पकड़ लेता है और उससे पूछता है कि ये सब किसने करवाया, तो अटैकर बताता है कि ये सब चांसलर ने करवाया है और चांसलर का कहना है कि जिस युद्ध के लिए शुबेजी को भेजा गया है वो वहाँ से अब कभी वापस नहीं आएगा। ये सुन के बाइपिंग को बहुत बड़ा झटका लगता है और अब वो समझ जाती है कि उसके साथ वो सारे अपशकुन क्यों हो रहे थे। दूसरी ओर युद्ध में शुबेजी की आर्मी बुरी तरह हारने लगती है और वो लोग मरने लगते हैं। शुबेजी खुद को बहुत ही बेबस फील करने लगता है क्योंकि उसने रीइंफोर्समेंट के लिए कहा था, लेकिन अभी तक कोई भी आर्मी उनकी मदद के लिए नहीं आई थी। वहीं लियांग किंग भी सोचने लगता है कि इतने छोटे से लोगों के लिए हम अपनी आर्मी को बर्बाद क्यों करें। दूसरी ओर बाइपिंग को ये समझते देर नहीं लगती कि ये सब हेजिया ने कॉन्क्यूबाइन येन और उसके पिता चांसलर के साथ मिलकर किया है और वो मोरैन से कहती है कि शू बेजी की हेल्प के लिए अब हम लोगों को ही जाना होगा। मोरैन भी अपनी आर्मी को शू बेजी की हेल्प के लिए रेडी करता है और वो लोग लियांग स्टेट के लिए निकल जाते हैं। वहीं दूसरे दिन की रात को भी शू बेजी अपने लोगों के साथ डिस्कस कर रहा होता है कि रीइंफोर्समेंट को आने में कितना वक्त लगेगा, लेकिन वहाँ पता चलता है कि अभी तक कोई भी रीइंफोर्समेंट नहीं निकला है। दूसरी ओर किंग साइमा की तबीयत दिन पर दिन खराब होती जाती है। उन्हें देखने के लिए फिजिशियन ली आए होते हैं कि तभी चांसलर अपनी बेटी कॉन्क्यूबाइन येन को लेकर वहाँ पहुँचता है और ड्रामा करना शुरू कर देता है कि दो तीन दिन से मेरी बेटी भी कुछ खा पी नहीं रही है और इसकी हालत भी ख़राब दिख रही है। मैं चाहता हूँ कि फिजिशियन ली इसको भी चेक करें। फिजिशियन ली जो कि कॉन्क्यूबाइन येन से मिला हुआ था, वो उसको चेक करने के बाद किंग साइमा को बताता है कि ये प्रेग्नेंट हैं। ये खबर सुनते ही किंग साइमा के चेहरे पर एक बहुत ही बड़ी स्माइल आ जाती है और वो कॉन्क्यूबाइन येन से कहता है कि इस काम के लिए तुम इनाम की हकदार हो और तुम्हें बहुत सारे चांदी, सोने और हीरे के जवाहरातों से लाद दिया जाएगा। साथ ही वो डिक्लेयर करता है कि नई प्रिंस का स्वागत बहुत ही धूमधाम से किया जाएगा। लेकिन कॉन्क्यूबाइन येन को ये सब पाकर कोई खास खुशी नहीं होती, क्योंकि जिस इरादे से उसने ये सब ड्रामा किया था वो तो पूरा हुआ ही नहीं। वहाँ से वापस आते ही वो अपने पिता चांसलर से कहती है कि राजा ने एक बार भी मुझे रानी बनाने की बात नहीं की है, हमारा ये सब ड्रामा करने का क्या फ़ायदा हुआ। तो चांसलर उसे समझाता है कि तुम चिंता मत करो, आज नहीं तो कल तुम्हें उसे रानी बनाना ही पड़ेगा। अगला सीन यान स्टेट का है, जहां general यान अपनी वाइफ जियांग से बाइपिंग के बारे में बात कर रहा होता है और general जिन से ही जियांग को पता चलता है कि किस तरह हेजिया ने बाइपिंग को धोखा दिया और उसके हाथों धोखे से दोनों प्रिंस को मरवा दिया। वो तो जानती भी नहीं थी कि जो दवा वो किंग साइमा को दे रही है, किंग साइमा पे तो उसका थोड़ा ही असर होगा, लेकिन उनके बच्चे मारे जाएंगे। साथ ही उसे शुबेजी के बारे में भी पता चलता है कि किस तरह उसे अकेले कुछ सैनिकों के साथ लियांग स्टेट के खिलाफ लड़ने के लिए भेज दिया गया है, तो उसे बहुत दुख होता है। तभी general जिन अपने एक आदमी को बुलाता है और उसे शू बेजी के लिए एक मैसेज देता है और कहता है इस मैसेज को बिल्कुल अभी शू बेजी के पास पहुंचा दिया जाए।
अब ये मैसेज क्या है ये तो हमें अगले एपिसोड में ही पता चलेगा, लेकिन आप लोग इस वीडियो को लाइक करना और इस पर comment करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मुझे ये बात डेली बोलनी पड़ती है क्योंकि अगर मैं नहीं बोलती हूँ तो कोई लाइक he नहीं करता है यार। एंड इसके अलावा अगर आप लोगों के पास मेरे लिए कोई सजेशंस है कि अपनी वीडियोस को और भी इम्प्रूव करने के लिए मुझे क्या करना चाहिए तो आप लोग वेलकम हैं, प्लीज़ मुझे बताइए so that I can improve myself. So guys, मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में। टिल देन आप लोग इंतज़ार कीजिए मेरी वीडियो का और मैं जाती हूँ आपके लिए एक और धमाकेदार वीडियो बनाने। Till then tata, bye bye, sayonara and take care.